ऑर्गेनिजम्स को सर्वाइव करने के लिए कुछ बेसिक फंक्शंस परफॉर्म करने पड़ते हैं और उन बेसिक फंक्शंस को Life Processes कहा जाता है। तो सबसे पहले हम कंसीडर करते हैं न्यूट्रिशन को। तो जो भी ऑर्गेनिजम्स हैं, चाहे वो प्लांट्स हैं या एनिमल्स हैं, वो यूनिसेलुलर एनिमल है या मल्टी सेलुलर है, सभी अपना न्यूट्रिशन डिराइव करते हैं, सभी न्यूट्रिएंट्स का इंटेक करते हैं, उसे डाइजेस्ट करते हैं, उसे एब्जॉर्ब करते हैं और उसको फिर अपने रेस्पेक्टिव प्लेसेस पर ट्रांसपोर्ट भी करते हैं। एक छोटा सा प्रोटोजोअन है जो कि यूनिसेलुलर है, जिसमें बहुत सिंपल सा स्ट्रक्चर है, लेकिन वो भी अपने न्यूट्रिशन को लेता है, अपने अंदर उसके उसे डाइजेस्ट करता है और उसके उसको एब्जॉर्ब करता है और एब्जॉर्ब करके पूरे अपने सेल के अंदर उसको सर्कुलेट करता है। जो वेल डेवलप्ड ऑर्गेनिजम्स हैं उनके अंदर एक कॉम्प्लेक्स डाइजेस्टिव सिस्टम डेवलप करता है, फूड का इंटेक होता है, डाइजेस्ट होता है, एब्जॉर्ब होता है और वो एब्जॉर्ब मटेरियल्स जो हैं एक जगह से दूसरे जगह फिर ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं और वेरियस फंक्शंस के लिए। तो न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन का मेन पर्पस होता है कि एनर्जी का प्रोडक्शन होना, और जब तक न्यूट्रिशन नहीं लिया जाएगा तब तक एनर्जी का प्रोडक्शन नहीं होगा, और एनर्जी का प्रोडक्शन नहीं होगा तो लाइफ के वेरियस फंक्शंस नहीं हो पाएंगे। इसलिए न्यूट्रिशन एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ प्रोसेस है। फिर ये ट्रांसपोर्ट है, दूसरा जो है ट्रांसपोर्ट क्या है, जो डाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है। तो बॉडी में ट्रांसपोर्ट मीडिया होती है जिनके थ्रू वो डाइजेस्टेड मटेरियल्स या कुछ और सारे मटेरियल्स जो एक्सक्रीटरी वेस्ट भी हैं उस ट्रांसपोर्ट मीडिया के थ्रू एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं और अपने रेस्पेक्टिव प्लेसेस को फिर वो चले जाते हैं। तो ट्रांसपोर्ट मीडिया जो है प्लांट्स में भी है और एनिमल्स में भी है। प्लांट्स में उसके लिए जाइलम और फ्लोएम बने हुए हैं और एनिमल्स में जो है सर्कुलेटरी सिस्टम है जिसमें ब्लड सर्कुलेट करता है, वो चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट कराता है। जो तीसरी चीज़ है वो है रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन के द्वारा एनर्जी का प्रोडक्शन होता है और एनर्जी प्रोडक्शन में कुछ रेस्पिरेटरी प्रोडक्ट्स होंगे और उनका फिर एलिमिनेशन भी होता रहता है बॉडी से। इसमें जैसे ऑक्सीजन ली जाएगी और जो सिंपल शुगर्स हैं, सिंपल फूड मटेरियल्स हैं, वो रेस्पिरेशन के थ्रू एनर्जी का प्रोडक्शन करेंगे और एनर्जी प्रोड्यूस होगी तो बॉडी के या लाइफ के बहुत सारे फंक्शंस परफॉर्म किए जाएंगे।
फिर ये एक्सक्रीशन है, जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उन सब में जो है एक्सक्रीटरी वेस्ट बनते हैं। एक्सक्रीशन में क्या होता है, ऑर्गेनिजम्स में जो एक्सक्रीटरी वेस्ट बनते हैं बॉडी में, चाहे वो प्लांट्स हैं या एनिमल्स हैं, सब में एक्सक्रीटरी वेस्ट बनते हैं और वो एक्सक्रीटरी वेस्ट जो हैं फिर बॉडी से एलिमिनेट होते हैं। प्लांट सेल में कोई एक्सक्रीटरी सिस्टम डेवलप नहीं होता है, बल्कि उसमें लेंटिसेल्स होते हैं और स्टोमेटा पाए जाते हैं, जिससे वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड या ऑक्सीजन जो है वो सब बॉडी से बाहर निकलती हैं। फिर ये नंबर आता है कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन का। कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन कैसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स अपने एक्सटर्नल और इंटरनल स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड करती हैं, जिसको इरिटेशन भी कहेंगे, सेंसिटिविटी भी कह सकते हैं। तो एनिमल्स में एक नर्वस सिस्टम पाया जाता है, डेवलप्ड नर्वस सिस्टम है और एंडोक्राइन सिस्टम है। नर्वस सिस्टम जो है बॉडी को कोऑर्डिनेट करता है और एंडोक्राइन सिस्टम जो है वो केमिकल प्रोड्यूस करता है, हार्मोन्स। हार्मोन्स की एक क्वालिटी होती है कि हार्मोन्स जहाँ पर प्रोड्यूस होते हैं, जहाँ पर बनते हैं, वहाँ पर एक्शन नहीं करते हैं, बल्कि वो वहाँ से थोड़ा जा, दूर जाते हैं बॉडी में और उनका एक्शन वहाँ होता है। तो ये दो चीज़ों का डेवलपमेंट एनिमल्स में विशेष स्ट्रक्चर है। इसके कंपैरिजन में प्लांट्स में जो है वो नर्वस सिस्टम नहीं पाया जाता है और एंडोक्राइन सिस्टम भी नहीं पाया जाता है, लेकिन प्लांट्स में केमिकल कोऑर्डिनेशन होता है। केमिकल्स प्रोड्यूस होते हैं जिनको ग्रोथ फैक्टर्स भी कहते हैं, और ये केमिकल्स या ग्रोथ फैक्टर्स जो कि हार्मोन की तरह से फंक्शन करते हैं प्लांट्स में, और जो काम हार्मोन का होता है एनिमल्स में, उसी तरह के कंपेरेबल फंक्शंस जो हैं ये प्लांट सेल्स में कराते हैं, प्लांट्स में कराते हैं। प्लांट्स जो हैं ये सेंस करते हैं, जैसे किन किन चीज़ों को सेंस करेंगे, जो एटमॉस्फेयर में लाइट है, ग्रेविटी है, केमिकल्स हैं, वाटर है और टच है। टच का इसके पहले हम आपको बताए थे कि एक प्लांट होता है टच मी not, जैसे ही उसको टच करते हैं उसकी लीव्स फोल्ड कर जाती हैं। तो ये सब एग्जाम्पल्स हैं कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन के। फिर ग्रोथ है, जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो जो फूड इनटेक करते हैं, जो रेस्पिरेशन करते हैं और उनसे जो एनर्जी मिलती है उनसे फिर वो अपने बॉडी को ग्रोथ करते हैं, डेवलप करते हैं, स्मॉल से बिग बनते हैं, तो डेवलपमेंट होता हुआ चला जाता है। ग्रोथ करते हुए लिविंग ऑर्गेनिजम्स अपने को डेवलप करते हैं। रिप्रोडक्शन में प्लांट्स में भी रिप्रोडक्शन होता है, अपने ही जैसी चीज़ फिर बना देते हैं, और एनिमल्स में भी रिप्रोडक्शन होता है। तो रिप्रोडक्शन जो है एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स का एक विशेष कैरेक्टर है और इसका होना इसलिए भी ज़रूरी है कि वो रेस की कंटिन्यूटी को मेंटेन करते हैं। और इनके बाद के लेक्चर्स में हम लोग फिर एक एक Life Processes को बारीकी से एग्जामिन करेंगे और इसके डिटेल में जाएंगे।